Hello everyone, welcome to our channel Judiciary Gold. आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं last 15 days strategy for DJS. देखिए, डीजेएस में अब 15 दिन बचे हुए हैं और जाहिर सी बात है कि थोड़ा-थोड़ा टेंशन आपके दिमाग में आ गया होगा। देखिए, जब समय ज्यादा होता है, पढ़ने के लिए भी हमारे पास ज्यादा चीजें होती हैं, तो हम अपने समय को सब्जेक्ट्स के हिसाब से डिवाइड कर सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं। मगर टेंशन थोड़ा बहुत बढ़ जाता है जब हमारे पास समय कम होता है और पढ़ने के लिए ज्यादा होता है या रिवीजन करने के लिए ज्यादा होता है। और मुझे लगता है कि अब ये टाइम आ गया होगा कि आपके पास पढ़ने के लिए, रिवीजन करने के लिए काफी सारी चीजें होंगी और आपके पास दिन समय कम बचा हुआ है। ठीक है, तो आज इस सेशन में हम कुछ ऐसी बातें डिस्कस करेंगे जो अगले आने वाले 15 दिनों में आपकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा देंगी और बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट आपको मिल जाएगा। ठीक है, और ये जो स्ट्रेटजी मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं, ये मैं दो एस्पेक्ट में आपसे डिस्कस करूंगा। एक तो जनरल एस्पेक्ट, यानी कि जब भी आप पढ़ाई करो तो किन बातों पर आपको फोकस करना चाहिए, कौन सी बातें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। और दूसरा एस्पेक्ट जो कि स्पेसिफिकली आज से 15 दिन के बाद जो डीजेएस होने वाला है उस पर फोकस रहेंगी, वो टिप्स भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा। सबसे पहले आते हैं हम अपने जनरल टिप्स पर या जनरल पढ़ाई की स्ट्रेटजी पर हमारी कैसी होनी चाहिए। देखिए, सबसे पहले अगर आप दिन में 5 या 6 या 7 घंटे पढ़ते हो तो कभी भी एक सिटिंग में पूरा स्ट्रेच आपको नहीं बैठना है। आपको हर 2.5 से 3 घंटे में आप आधे घंटे के आसपास का ब्रेक ले सकते हो। कभी भी एक बहुत लंबी सिटिंग बैठने से हमारी प्रोडक्टिविटी जो है वो कम होती है। बहुत ज्यादा पढ़ लिया और अगर दिमाग में स्टोर नहीं किया तो ये बहुत सिंपल सी बात है कि हम जो आगे पढ़ेंगे वो हमको याद होगा और पीछे वाली बातें हम भूलते जाएंगे। नॉर्मली आपने ये बात ध्यान दी होगी कि जब एग्जाम पास में होता है और हमने पहले से कुछ पढ़ाई नहीं करी होती और हम कुछ ही समय में बहुत सारा पढ़ लेते हैं, तो ये प्रॉब्लम अक्सर हमारे साथ हो जाती है कि जो नया पढ़ लिया वो तो याद हो गया, मगर पुराना जो हमने पढ़ा था वो हमारे दिमाग से निकल गया। इसलिए ये बात हमेशा ध्यान रखो, भले एग्जाम कितने भी पास है, मगर एक स्ट्रेस में बहुत लंबी सिटिंग आपको नहीं बैठना है। इसके दो एस्पेक्ट हैं। एक तो ये कि हर एक घंटे में, यानी कि हर एक घंटे में क्या करना है, 50 मिनट पढ़ाई करनी है, 10 मिनट ब्रेक लेना है।
अगले 50 मिनट पढ़ाई करनी है, फिर 10 मिनट ब्रेक लेना है। 3 घंटे हो गए, यानी इस 3 घंटे के ड्यूरेशन में हमारा कम से कम आधे घंटे का गैप हुआ है बीच बीच में, जो कि उस 10 मिनट में क्या हुआ, हमारे दिमाग में जो हमने उस 50 मिनट में पढ़ा है वो क्या होगा, वो स्टोर हो जाएगा। यहां पे आपको रिवीजन नहीं करना, यहां पे आप अपने माइंड को फ्रेश करने के लिए कुछ भी कर सकते हो। रिवीजन करने की बात नहीं कर रहा हूं, ये चीज अपने आप आपके माइंड में स्टोर हो जाएगी। और उसके बाद 3 घंटे हो गए, 3.5 घंटे हो गए, अब आप आधे घंटे का एक लंबा ब्रेक भी ले सकते हो। इस तरीके से आपको अपनी स्ट्रेटेजी डिजाइन करनी है। दूसरा एस्पेक्ट ये है कि कभी भी पढ़ाई करते समय हमको ये ध्यान रखना है कि हमको अपनी हेल्थ पर भी बराबर फोकस रखना है। पढ़ाई का मतलब ये नहीं है कि हम अपनी हेल्थ को कॉम्प्रोमाइज कर दें, तो कभी भी पढ़ाई अपनी हेल्थ का ध्यान रखते हुए करें। और सबसे खास बात ये कि जब पढ़ाई करते हो तो किसी ना किसी स्टेट की आप तैयारी कर रहे हो, एग्जाम दूर हो सकता है, पास हो सकता है, वो एक अलग इश्यू है, मगर किसी एग्जाम को आप फोकस कर रहे हो तो जब भी पढ़ाई करो, कोई टेक्स्ट बुक पढ़ रहे हो, बेयर एक्ट पढ़ रहे हो, कोई नोट्स पढ़ रहे हो, तो ये बात हमेशा फोकस में रखो, ध्यान में रखो कि मैं किस स्टेट के लिए पढ़ाई कर रहा हूं, क्योंकि हो सकता है कि उस स्टेट में ज्यादा केस लॉस पूछे जाते हो, इंडेक्स पूछा जाता हो, प्रैक्टिकल बेस्ड सवाल पूछे जाते हो, या बेयर एक्ट के एग्जाम्पल ज्यादा पूछे जाते हो, या इंडेक्स ज्यादा सवाल पूछा जाता हो। तो ये आपको ध्यान रखना है कि उस स्टेट में जो भी आपका टारगेटेड स्टेट है वहां पर किस तरह से सवाल पूछे जाते हैं। इससे आपको हेल्प मिलती है, आप वैसे सवालों पर ज्यादा फोकस करके ही बेयर एक्ट या नोट्स या बुक पढ़ते हो। ये वो जनरल टिप्स हो गए जो कि हर बार हर समय आपको ध्यान रखना चाहिए जब भी आप पढ़ाई कर रहे हो। अब आते हैं हम अपने दूसरे एस्पेक्ट पर, क्योंकि 15 दिन के बाद जो है वो डीजेएस है और हमको कैसे पढ़ाई करनी है, किन बातों पर फोकस करना है कि हम ज्यादा से ज्यादा आउटपुट अब इस 15 दिन से ले सकें। यहां से मैं आगे बढ़ूं इसके पहले बहुत छोटी सी दो बात मुझे आपको इन्फॉर्म करनी है। पहली बात ये कि क्योंकि ये डीजेएस का ही सेशन चल रहा है, इसकी ही स्ट्रेटजी की मैं आपसे बात कर रहा हूं। दिल्ली में ही judiciary gold आपके लिए 3 दिन का बूट कैंप लेकर आया है जो कि स्पेसिफिकली फोकस्ड है डीजेएस पर। 1 तारीख से लेकर के 3 तारीख तक यहां पर 12-12 घंटे के सेशंस होंगे 1, 2 और 3 तारीख को, और यहां पर सारे जो सब्जेक्ट्स हैं डीजेएस के विथ डाउट्स आपको पढ़ाए जाएंगे, आपके डाउट्स क्लियर किए जाएंगे। थोड़ा सा आपको लग सकता है कि बहुत लंबा समय है एक घंटे में बैठने के लिए, एक दिन में बैठने के लिए, बट अगर आप ये सेशन अटेंड कर लेते हो तो इस बात की बहुत संभावना है कि आपके एग्जाम निकलने की संभावना काफी बढ़ जाएगी, राइट। और दूसरी बात जो मुझे आपको इन्फॉर्म करनी है वो है कि क्योंकि अब MPCJ भी है जनवरी में, आपको पता है, तो आपको ध्यान रखना है कि Judiciary Gold आपके लिए MPCJ का क्रैश कोर्स लेकर आ चुका है। और यहां पर आपको पता होगा कि MPCJ में अब नए नए सब्जेक्ट्स भी जो है वो ऐड हुए हैं। इन सब की क्लास आपको लाइव मिलेगी, मॉक टेस्ट होंगे, डाउट क्लियरिंग सेशंस होंगे, मेंटरशिप आपको प्रोवाइड करी जाएगी। और इस क्रैश कोर्स में आपको एनरोल करने के लिए जो कि 23 नवंबर से ऑलरेडी चालू हो चुका है, आप Judiciary Gold में एनरोल कर सकते हो इसको ज्वाइन करने के लिए, राइट। अब आगे बढ़ते हैं और मैं आता हूं वापस से हमारा जो टॉपिक है कि भाई अब djs के लिए हम क्या करें। तो देखिए, सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो अभी हो सकता है आप लोगों में से कुछ लोग ये गलती करें, वो ये कि अगर कोई सब्जेक्ट ऐसा है जो कि आपने अभी तक नहीं पढ़ा है और हो सकता है कि ये सब्जेक्ट अब आपको पढ़ना हो, ये मेजर भी हो सकता है, माइनर भी हो सकता है, ये डिफरेंट डिफरेंस हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं। बट पॉइंट अब ये है कि किसी भी ऐसे सब्जेक्ट को जो अभी तक आपने नहीं पढ़ा और आपको तैयार करना है, उसको आप पूरा दिन मत देना। जैसे मान लीजिए दिन में आप 8 या 9 या 10 घंटे पढ़ रहे हो और आप ये सोच रहे हो कि मैं अब 2 दिन पूरे दे करके इस सब्जेक्ट को कंप्लीट कर लूंगा, 3 दिन पूरे दे करके इस सब्जेक्ट को कंप्लीट कर लूंगा, ये नहीं करना, ये नहीं करना। अब आप ये कर सकते हो कि जो भी नया आपको पढ़ना है, फॉर एग्जाम्पल आपको 2 सब्जेक्ट नए पढ़ने हैं और आपने हर सब्जेक्ट को पूरे पूरे 2 दिन देकर रखे हुए हैं, तो टोटल 4 दिन आपको पूरे देने पड़ेंगे इन 2 सब्जेक्ट में जिसमें आप नया पढ़ोगे। और जब भी आप कुछ नया पढ़ते हो तो इस बात की संभावना होती है कि आपने जो पिछला पढ़ा है उसमें से कुछ ना कुछ दिमाग से निकलेगा, ठीक है। तो करना क्या है, अब आपको दिन का कुछ पोर्शन इस सब्जेक्ट को देना है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपको 4 दिन देने हैं इन दोनों सब्जेक्ट को, अब आप 3-3 घंटे दीजिए। तो हो सकता है कि भले ही अब अगर आप पूरा दिन देते तो ये सब्जेक्ट आपका 4 दिन में हो जाते, हो सकता है कि अब 6 दिन लग जाए, हो सकता है, मगर दिन का कुछ हिस्सा जाएगा, बाकी हिस्से में आप डिवाइड कर सकते हो, जो पुराने सब्जेक्ट पढ़े हैं उनको रिवाइज कर सकते हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो और मॉक टेस्ट सॉल्व कर सकते हो। Judiciary Gold का रैपिड रिवीजन चल रहा है, आप वो अटेंड कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले टिप जो मुझे आपको देना है वो यही है कि किसी भी सब्जेक्ट को आप पूरा दिन मत देना।
जो भी नया पढ़ो पुराने को रिवाइज करते हुए आप कुछ नया पढ़ो, नंबर वन। नंबर टू, जितना ज्यादा हो सके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करिए। और जब मैं ये कह रहा हूं कि अब जब मैं ये बात कर रहा हूं ऑब्जेक्टिव सॉल्व करो, तो इसका मतलब क्या करना है आपको कि जो जैसे सवाल दिल्ली में पूछे जाते हैं, यानी कि जो कि प्रैक्टिकल बेस्ड होते हैं, केस लॉज बेस्ड होते हैं, आपको एक सिचुएशन दी जाती है उसके हिसाब से आपको आंसर मार्क करना है, ऐसे क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं जो कि फोकस्ड है। ठीक है, इसके लिए आप कोई बुक रेफर कर सकते हो, इसके लिए आप previous year questions paper refer कर सकते हो, ये आपको करना है। तो टिप नंबर वन, किसी भी नई चीज को पूरा दिन नहीं देना, नंबर वन। नंबर टू, हमने क्या देखा, ऑब्जेक्टिव ज्यादा से ज्यादा सॉल्व करना है। अब ऑब्जेक्टिव जब मैं बोलता हूं तो ये पीवाईपीज भी हो सकते हैं, ये कोई मॉक सीरीज भी हो सकती है जो कि आपने ज्वाइन करी हो, ये और कहीं से भी अवेलेबल क्वेश्चंस हो सकते हैं। बस एक बात ध्यान रखना कि किसी भी क्वेश्चन का जब आंसर मार्क करो तो ब्लाइंडली किसी भी बुक पर ट्रस्ट नहीं कर लेना कि हाँ इसका ये जवाब दे तो सही होगा। कई बार, मैं हर बार नहीं बोल रहा हूं, कई बार ऐसा हो सकता है कि कोई जवाब गलत किसी किताब में दिया हो, तो थोड़ा सा ये ध्यान रखना कि ब्लाइंडली आपको ट्रस्ट नहीं करना, एक बार क्रॉस चेक कर लेना बेयर एक्ट से या बुक से या केस लॉ से कि भाई ये जवाब सही है या नहीं। ये दूसरा एस्पेक्ट हो गया। तीसरा एस्पेक्ट जिसमें आपको फोकस करना है वो है जो आपका करंट लीगल नॉलेज है उस पर, क्योंकि डीजीएस में ऐसे सवाल भी आते हैं जो कि case laws, recent case laws based होते हैं, तो आपको इस करंट लीगल नॉलेज का भी नॉलेज होना चाहिए, ज्ञान होना चाहिए। और ऐसा अंदाजा है कि 6 से 8 महीने तक का जो करंट लीगल अफेयर्स का नॉलेज है, जो करंट लीगल नॉलेज है, वो आपको होना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जजमेंट्स ही बैठ के पढ़ने के लिए लग जाओ, बट फिर भी जो लैंडमार्क जजमेंट्स हैं दिल्ली हाई कोर्ट के या सुप्रीम कोर्ट के, उन पर आपको फोकस रखना पड़ेगा। तो पीवाईपीज हो गए, ऑब्जेक्टिव हो गए, नया नए सब्जेक्ट पढ़ने का तरीका हो गया, सीएलके हो गया, नहीं करंट लीगल नॉलेज हो गया। अब सर जो मैंने पुराना पढ़ रखा है उसके लिए क्या पढ़ूं? तो एक बात हमेशा याद रखो, जो भी सब्जेक्ट आप उठाओ, कभी भी किसी एक सब्जेक्ट को अब रिवाइज मत करना। फॉर एग्जाम्पल, आप दिन में 9 घंटे पढ़ रहे हो, ये टाइम ज्यादा या कम हो सकता है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, बट अगर आप फुल फ्लैश तैयारी कर रहे हो तो आप 8 से 9 घंटे अभी पढ़ रहे होगे। तो हम मानते हैं कि चलिए आप 8 घंटे पढ़ रहे हैं या 9 घंटे पढ़ रहे हैं, तो 1 घंटे का आपने ब्रेक ले लिया, 2 घंटे का आपने ब्रेक ले लिया, बीच में ये सारी चीजें करते कराते 7.5-8 घंटे या 7 घंटे आप पढ़ाई कर रहे हो। तो क्या करना है, 2 से 2.5 घंटे नया सब्जेक्ट पढ़ लो।
ठीक है, ढाई घंटे ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर लो और बाकी बचे हुए समय में आप बेयर एक्ट जो है वो सॉल्व करिए या बेयर एक्ट का क्या पढ़ाई करिए, मगर उसमें भी इंडेक्स को भी पढ़िए। जो इंडेक्स है, इंडेक्स की रीडिंग भी करो। तो फॉर एग्जांपल बचे हुए ढाई तीन घंटे में आप दो सब्जेक्ट या एक मेजर और दो माइनर सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, बेयर एक्ट रीडिंग कर रहे हो, तो आपको क्या करना है, उनके इंडेक्स पर जरूर नजर मारनी है और फिर उसके बाद आधे एक घंटे आपको बेयर एक्ट रीडिंग करनी है। अगर आपने पढ़ाई पहले से कर रखी है तो जाहिर सी बात है कि आपकी बेयर एक्ट में वो चीजें मार्क होंगी जहां से या जैसे सवाल बनते हैं। याद रखना सीपीसी है, आईपीसी है, टीपीए है, कॉन्ट्रैक्ट है, यहां पर इलस्ट्रेशंस दिए हैं, इलस्ट्रेशन से सवाल बनते हैं, उस पर आपको फोकस करना पड़ेगा। तो ब्रॉडली स्पीकिंग अभी हमारे पास जो अगले पंद्रह दिन में हमको करना है, नए सब्जेक्ट, कुछ घंटे नए सब्जेक्ट को देने हैं, कुछ घंटे पीवाईपीस को देने हैं, राइट। और पीवाईपी से मतलब ये मॉक टेस्ट हो सकते हैं जो कि बिल्कुल आपको अटेंड करने चाहिए, बिल्कुल आपको उसको सॉल्व करना चाहिए, पीवाईपीस आपको सॉल्व करना चाहिए, ठीक है। बेयर एक्ट रीडिंग करनी है, रिवीजन करना है, याद रखना रीडिंग करनी है, रीडिंग करनी है। रीडिंग से मेरा मतलब ये कि हो सकता है कि आप पूरा, पूरी bare act word to word नहीं पढ़ रहे हो, बट जो भी आप पढ़ रहे हो, जिस भी सेक्शन को आप पढ़ रहे हो, उसमें जो वर्ड्स मार्क हैं आपको स्पेसिफिकली वो वर्ड्स पता होने चाहिए। कई बार सवाल ऐसा भी आ जाता है कि बेयर एक्ट में और शब्द का इस्तेमाल हुआ है और ऑप्शन में जो आपको चार अवेलेबल हैं उसमें एक ऑप्शन में और लिखा है, एक में एंड लिखा है, तो कई बार शब्द भी कंफ्यूज कर देते हैं। इसलिए मैं स्पेसिफिकली ये बात कह रहा हूं कि रीडिंग करना, ये नहीं करना कि हाँ ये तो बनता है, ये तो बनता है, ये तो मैंने पढ़ लिया था। नहीं, पढ़ लिया, अभी पूरा नहीं पढ़ना, बस वो वर्ड को आप देखते हुए आगे बढ़ो जिस वर्ड से, जिस लाइन से, जिस सेक्शन से सवाल बनता है। इस तरीके से आपको अपनी तैयारी करनी है। दिन को डिवाइड करो, हो सकता है कि आपके पढ़ने के आवर्स कम हो या ज्यादा हो, आप उस हिसाब से अपने समय को डिवाइड कर सकते हो। तो ये थी कुछ टिप्स जो कि आपको ध्यान में रखनी चाहिए अब अगले पंद्रह दिन। और लास्ट में मैं एक बात आपसे जरूर कहूंगा कि judiciary gold की जो रैपिड रिवीजन सीरीज चल रही है, जिसे कुछ सेशंस हो चुके हैं, कुछ सेशंस आने वाले हैं। इनफैक्ट आने वाली चार और पांच तारीख को मैं सीपीसी का रैपिड रिवीजन करवाने वाला हूं, कंडक्ट करने वाला हूं। हो सके तो वो बिल्कुल ज्वाइन करो। अगर लाइव नहीं देख पाओ तो एक बार जब भी समय मिले उसको आप देख लो, इससे अच्छी खासी आपको हेल्प मिल जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये थे आज के जो मेन एस्पेक्ट थी, जो मेन मुझे टॉपिक डिस्कस करना था, जो मेन टिप्स मुझे आपको देनी थी, वो ये सारी थी। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you and all the best.